गवर्नमेंट आदेश दे रही है, इच्छा ज़ाहिर कर रही है, रिक्वेस्ट कर रही है कि सारे लोग अपने घर पे तिरंगा फहराएँ। बहुत खुशी की बात है, आज तक कभी नहीं हुआ, हम लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं।
वार्ड संख्या तीस में यहाँ की सबसे बड़ी समस्या सर आप क्या देख रहे हैं?
सबसे बड़ी समस्या यहाँ नाली की समस्या है और जल जमाव की समस्या है, जो भयानक है, जो भयानक है।
हाँ।
सारे नाली के ढक्कन जो हैं ऊपर में है, सब खुले हुए हैं। कहने को जो है बहुत शिक्षित वर्ग है, साफी काफ़ी पढ़े लिखे लोग हैं, लेकिन विकास के नाम पे कुछ नहीं है देखने को।
हमारा वार्ड जो बनता है। बिल्कुल।
नाली की समस्या भयानक खराब है। बिजली के कहने के बाद सारे पुराने तार लगे हुए हैं और नया तार का कनेक्शन है लेकिन जोड़ा नहीं गया है। आए दिन तार टूट रहे हैं, खतरा कभी भी हो सकता है किसी के देह पर, शरीर पर, गाड़ी पर, कहीं भी गाड़ी तार गिर सकता है।
बिल्कुल।
और रही बात मतलब साफ सफाई की, तो वो तो होता रहता है, सब जगह होता है, यहाँ भी होता रहता है, लेकिन कचरा अभी भी देखने को मिलेगा।
हम्म। जी। बिल्कुल।
नाली का स्थिति बहुत ख़राब है, पानी का वही स्थिति है, जल जमाव है। कहने को हम नदी किनारे हैं लेकिन कोई नाला नदी से कनेक्टेड नहीं है।
बिल्कुल।
एक ही नाला है जो पाँच दस घर को जोड़ता है।
जी।
हमारा यही मुहिम है कि कम से कम इस समस्या को देखें, पब्लिक की जो आम समस्या है उसको देखें, सुधारें और उसको कोशिश करें कि जल्द जल्द से जल्द उस पर कार्रवाई की जाए है।
जी। बिल्कुल। जी।
और रही बात कि विकास का, तो अगर ऊपर वाले चाहेंगे, अगर मैं जनता के समर्थन से आ गया तो इस पे काम करूँगा, बढ़िया से काम करूँगा।
बिल्कुल। आपके यहाँ बहुत सारी ऐसी मतलब जो है समस्याएँ हैं जिसको ये वर्तमान वार्ड पार्षद हों या पूर्व में जो लोग रहे हैं उन लोगों ने कभी इस पर ध्यान नहीं दिया है। और जनता का कहना है कि इस बार परिवर्तन का चुनाव है, बदलाव निश्चित होगा। तो ऐसे में एक बड़ी जिम्मेवारी अगर आपको मिलती है तो आपकी क्या कोशिश रहेगी?
मेरी कोशिश है कि अगर मुझे जिम्मेवारी किसी, किसी ने भी दे रखा है, पब्लिक ने दे रखा है, तो जिम्मेवारी को मुझे बढ़िया से निभाना है, मतलब है ना, इसलिए हमको पूरा समय देना है, समय देते हुए उसको बढ़िया से निभाना है और इसको ऐसा वार्ड बनाना है जो सिवान ज़िले में एक मिसाल हो।
बिल्कुल। देखिए, इन्होंने साफ तौर पर कहा कि मेरा सपना है कि मॉडल वार्ड बनाया जाए और यहाँ पर विकास की ऐसी व्यवस्था हो ताकि उदाहरण दूसरे जगहों पर इसका दिया जाए। तो वार्ड संख्या तीस में यहाँ की सबसे बड़ी समस्या सर आप क्या देख रहे हैं?
सबसे बड़ी समस्या यहाँ नाली की समस्या है और जल जमाव की समस्या है, जो भयानक है, जो भयानक है।
हाँ।
सारे नाली के ढक्कन जो हैं ऊपर में है, सब खुले हुए हैं। कहने को बनता है, रिपेयर होता है, फिर वो टूट जाता है।
जी।
आज आज़ादी की तैयारियां भी हो रही हैं, जश्न-ए-अजादी की स्वतंत्रता दिवस नज़दीक है और पहली बार ऐसा हुआ है पूरे भारतवर्ष में कि सभी घरों पर तिरंगा झंडा फहराया जाएगा।
ना सर।
इसके लिए सरकार ने सभी को जो है इस तरह का मतलब जो है अपील भी किया है। तो आप क्या कहेंगे, ये पहली बार ऐसा हो रहा है?
बिल्कुल, पहली बार हो रहा है। हम तो अपने लाइफ में पहली बार देख रहे हैं कि गवर्नमेंट आदेश दे रही है, इच्छा जाहिर कर रही है, रिक्वेस्ट कर रही है कि सारे लोग अपने घर पे तिरंगा फहराएं। बहुत खुशी की बात है, आज तक कभी नहीं हुआ। हम लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं ताकि हम लोग भी अपने घरों पे तिरंगा फहराएं, अपने अपने आप को स्वतंत्र, जो आप आज तक स्वतंत्र नहीं महसूस करते आ रहे थे, स्वतंत्र महसूस करते आए, करने स्वतंत्र महसूस करें। और इस पे हमारी पूरी पुरजोर कोशिश रहेगी कि हम भी चाहेंगे कि अपने वार्ड में सब लोग से ये सूचित करें, ये सूचना दें कि सारे लोग अपने घर पे तिरंगा जरूर लगा है, जरूर लहराएं।
अपना शुभ नाम बताएं सर।
मेरा नाम राजीव कुमार श्रीवास्तव है।
तो देखिए, राजीव कुमार श्रीवास्तव ने चुनावी शंखनाद का ऐलान कर दिया है और, और ऐसे में आपका जो नाम आ रहा है, जिस तरह से चर्चा हो रही है, तो आने वाले समय में और क्या आपकी रणनीति रहेगी ताकि चुनाव को और थोड़ा सा धारदार और रोचक बनाया जाए?
मेरी रणनीति यही रहेगी कि देखिए, ईमानदारी से काम करना है, ईमानदारी से उसको करना है। और सब सारे लोग अपने हैं, सारे लोग जो वोट दें ना दें वो बात अलग की बात है। जनता मेरी है, जनता का सुख मेरा सुख है, उसका दुख मेरा दुख है, इस पे ध्यान देना है और यही सबसे बड़ी हमारी ये कोशिश है।
आपके अगर पारिवारिक पृष्ठभूमि की बात करें तो इसके पहले आपके घर परिवार के जो सदस्य हैं वो लोग चुनाव वगैरह में कभी भाग लिया है कि नहीं?
कभी नहीं, हमारे यहाँ के कोई भी इस लाइन में नहीं रहा, इस क्षेत्र में नहीं रहा है, इसीलिए हमको जिम्मेदारी दी, दी गई है। सारे जनता मिल के हमारा नाम अनाउंस किए, जो आ, मेरे सर पे भार रखा, मैं लेने को तैयार हूँ। मैं कर अपने ईमानदारी से काम करते हुए इसको आगे बढ़ाऊँगा।
बहुत बहुत धन्यवाद।